फाइनली दो दिन की बारिश के बाद आज मौसम ज़रा साफ़ हुआ है और नीला नीला आकाश दिखाई दे रहा है और चारों ओर बिल्कुल हरियाली बढ़ गई है अब। और पापा जी यहाँ पे निकाल रहे हैं आरू के पेड़ से आरू के फल। तो आज सब आरू निकाल देते हैं और मैं ये कट्टा ले आया हूँ, इस पर भी निकालने हैं। एक कट्टा तो वो हो गया, एक कट्टा ये हो गया। तो अभी एक थैले पे निकाल दिया है यहाँ से आरू और ऐसे चढ़ना पड़ता है पेड़ पे आरू निकालने के लिए। सुबह होते ही पहाड़ की महिलाओं का जीवन, घास निकालो, चारा पत्ती के लिए जंगल जाना, यही सब काम होते हैं। और कितना शांत माहौल है कि और हम हैं अपने धारे के पास में, यहाँ से दो चार बर्तन पानी ले जाते हैं घर को। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है alok rana और स्वागत है आप सभी का देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों में। और आज हम आरू निकालने हैं। वैसे ये आरू हमने मार्केट में ले जाने थे बेचने के लिए, लेकिन कर्फ्यू लगा हुआ है, लॉकडाउन की स्थिति है, तो मार्केट भी बंद है, तो फिर ये बिकेंगे नहीं। तो हमको करना ही है, कुछ निकाल के रख देने हैं और अपने आसपास जो भी अपने रिलेटिव होंगे कुछ उनको देने हैं। और ये देखो, सीधे पेड़ से आरू निकाला और सीधे खा रहे, ना कोई मिलावट ना कुछ। प्रीति देख तो कैसे हो रहे, मीठे मीठे। और पापा जी यहाँ से निकाल रहे हैं आरू, और हाथ में एक लकड़ी है जिसे कि दूर दूर की टहनियों से आरू निकालते हैं, उसको बोलते हैं घंगेसू। तो अभी तो यहाँ पे आरू निकाल ही रहे हैं और यहाँ पे ओखल है, तो ओखल में कल की बारिश लगने से पानी भर गया था और आज हमको जैसे ओखल का यूज़ करना है तो पहले इस पानी को साफ़ करके कपड़े से और निकाल देते हैं, सुखा देते हैं इसको। फिर इसको जैसे भूसे या राख से भी साफ़ करेंगे जिससे कि जो नमी है वो बिल्कुल कम हो जाएगी। तो ये हैं आरू और अब माँ बनाएगी इनके, क्या बनाएगी, थेचवानी बनाएंगी। थेचवानी मतलब आरू को जो सिलबट्टा होता है उसमें थेचेंगे, मतलब कूटेंगे और उसमें थोड़ा मसाला मिला के, नमक मिर्च मिला के इनकी बनेगी थेचवनी। एक आदल ले आरू कैच। और मैं तीन चार दिन से बोले जा रहा हूँ आरू आरू, तो मैंने तो खाए नहीं आरू, लेकिन आज देख लेते हैं कैसे हो रहे हैं। थोड़ा पक, मतलब सही तरीके से पके हुए हैं, थोड़ा खट्टे भी हैं। और जो चचवानी बनाते हैं उसमें थोड़ा कच्चे कच्चे वाले आलू डालते हैं, नहीं तो वो ज़्यादा पितपिता हो जाएगा ना, पितपिता पितपिता ही बोलते हैं हमारे यहाँ, तो फिर वो ढंग से बनेगा नहीं। जो थोड़ा थोड़ा कठोर होगा ना, उससे बढ़िया थेचवानी बनेगी। और ये कुछ ऐसे करना है सिलबट्टे में, बस उनको पीसना है और उसके अंदर का जो ये गुठली है ना, ये गुठली ये अलग से कर दी, ये देखो ये गुठली है, तो इस गुठली को फेंक देंगे।
तो अब हमने आरू को पूरा पीस लिया है और अब ये कुछ इस टाइप से हो गए हैं। अब इसमें नमक मिर्च मिलाएंगे और उसके बाद इनको खा सकते हैं। तो ये तो एक सब्जी का काम भी कर लेता है, तो काफ़ी अच्छा होता है खाने में। आप भी ज़रूर ट्राई करें अगर आपके यहाँ आरू होते हैं। तो अभी सुबह के करीब नौ सवा नौ के करीब हो रहे हैं और हम जा रहे हैं giriya, थोड़ा बहुत काम कर लेंगे आज भी वहाँ पे। और यहाँ पे माँ तैयारी कर रही है चौंसे का साग बनाने की। अब इसकी एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा कभी, तो उसमें सब कुछ बताऊंगा कि क्या क्या करते हैं। अभी बस यहाँ पे ये जो भट्ट हैं वो डाल दिए ओखल में और अब इस गंजले से उनको कूटना है। कूटना, कूट कूट के बिल्कुल बारीक उसका मतलब आटे के जैसे बारीक कर देना उनको, तो फिर उसका बनेगा साग। तो ये ऐसा कुछ सीन है पहाड़ों का। तो लगे रहिए, हम आते हैं giriya से काम करके। चलिए फिर। और यहाँ ऊपर गांव की रोड की कटिंग का काम चला था और वहाँ से पूरा मलबा नीचे आया, तो यहाँ पूरा लैंडस्लाइड जोन टाइप का बन गया है। और मेरे घर के ऊपर यहाँ पे, वो तो काफ़ी पहले से है, घर मेरा यहाँ पे है। और ऊपर जो वहाँ पे जो उन ताई लोगों का घर है, उन्होंने आजकल घर को काफ़ी अच्छा बना दिया है, सजा दिया है घर को। काफ़ी पुराना घर है वो। तो चलिए अब चलते हैं giriya की ओर। आगे तो खैर रोड सही है, अब चलिए। आज राशन की दुकान खुली थी तो काम पे जाने से पहले मैंने कहा राशन ले जाते हैं घर। तो एक कट्टा लाया मैं, लेकिन वहाँ पे कीचड़ लग गई सामने पे जहाँ पे टूटा हुआ है, तो इसको घर ले जाते हैं एक बार, फिर जाते हैं दोबारा से giriya. तो ऐसा कुछ सीन है, पचास किलो का आटे का कट्टा। तो अभी मैं घर में लाया पचास किलो का आटे का कट्टा और अब फिर से चलते हैं giriya को। और giriya गांव से आज के मौसम की बात की जाए तो कोहरा लगा हुआ है पहाड़ों में और सामने चौखम्बा पर्वत पे देखिए बर्फ़बारी हुई है सीधे, मतलब कि मौसम इतना ठंडा है। और यहाँ पे आपको कुछ दिखा देता हूँ, जैसे कल परसों बारिश रही तो यहाँ पे ये फिलिंग वाली मिट्टी थी तो इसने जगह ले ली, तो बरसात में और भी जगह लेगा क्योंकि ज़मीन अपने जब तक स्टेबल नहीं हुई तब तक आ, वो मतलब लेती रहेगी जगह, जितना धस सकता है वो धसेगा। और इस साइड भी हो रखा है ऐसे यहाँ पे, ये देखिए, तो ये पूरी फिलिंग वाली मिट्टी थी। तो अभी हम फिर से आ गए हैं उसी लोकेशन पे जहाँ पे हमने परसों वाली वीडियो में पत्थर निकाले थे। और आज अब करना ये है कि लोगों का अब ये खेत सीधा करके भी देना है। जो ये मिट्टी है उसको यहाँ गड्ढे में भरना है, प्लेन करना है खेत। तो लगते हैं काम पे। आप तब तक ये टाइम लैप्स और हमारे काम के टाइम लैप्स को एंजॉय कीजिए। अभी आपको एक इंटरेस्टिंग सी बात बता देता हूँ। सुबह मेरे पैर पे जोंक ने खाया था तो वहाँ पे खून रुक नहीं रहा था, पता नहीं क्यों नहीं रुक रहा था। लेकिन जैसे ही मैंने उसमें ना बीड़ी का कागज़ लगाया ना, जो सत्ताईस नंबर वाली बीड़ी होती है ना, उसका पतला सा कागज़ बाहर का, तो उसका कागज़ लगाया, वो चिपक गया और खून भी बंद हो गया। तो ये है pahadi जुगाड़। और आप अगर pahadi है ना तो आपने ये काम ज़रूर करा होगा कभी ना कभी।
तो अभी ये वाला खेत हमने इतना प्लेन कर दिया है और अभी यहाँ काफ़ी मिट्टी फिल करनी है इसमें और ये पूरा खेत सीधा करके देना है लोगों का। तो आज सुबह के टाइम का जो भी काम था वो हमने सारा निपटा दिया है। तो चलिए अब चलते हैं घर की ओर, कुछ होगा दिखाने के लिए तो आपको दिखाते हैं आगे भी। तो घर में आके हमको मिला है बुरांस का जूस, थैंक यू. ए गिर गया। तो ये है बुरांस का जूस, स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा, इससे इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और एनर्जी भी मिलेगी काम करने की। और ऐसे खूबसूरत मौसम में अगर बुरांस का जूस मिल जाए तो इसकी बात ही कुछ अलग है। और अभी थोड़ी देर में सनसेट हो जाएगा। और यहाँ पे गेहूँ छान रहे हैं और जो ये गेहूँ का कबाड़ है उसको अलग कर देते हैं और कट्टे में साफ़ गेहूँ भर देते हैं। तो आजकल चार पाँच दिनों से मैं डेली ब्लॉगिंग कर रहा हूँ। आई होप कि आपको मेरी वीडियोस, मेरी लाइफस्टाइल पसंद आ रही होगी। लेकिन इसकी वजह से बस एक बात हो गई है, मैं आपके किसी भी कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मुझे टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल पा रहा है। मैं घर के काम में इतना बिजी हूँ। और अभी प्रीति और मैं आए हैं धारे से पानी ले जाने के लिए। तो बस आज की वीडियो को अभी यहीं पे क्लोज करते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं alok rana मिलता हूँ आपसे अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड। अभी है शाम का टाइम और यहाँ पे ये इतने सारे चमगादड़ घूम रहे हैं। तो यहाँ पे छोटी छोटी जो आ, मल्ला पोती बोलते हैं हमारे यहाँ, वो उड़ रहे हैं, वो सारे उनको खा रहे हैं। अब मेरे फ़ोन पे होता है टेन एक्स तक जूम, ये देखिए ये पूरा अल्ट्रा वाइड में।